अबसकार स्वागत है आप सभी लोगों का आपके अपने ओलाइन इंस्टिटूट टार्गेट भी तालोग में मैं रवी तिवारी रेजिनिंग की एक और नई किलास के साथ आपके समख सुपस्तित हूं कि सबसे पहले इस टॉपिक में हम लोग पढ़ना सुरू करते हैं क्या क्ल व्यक्ति कुल व्यक्तियों या वस्तूओं की संख्या या इसी को हम कहते हैं ठिरी कंटेंट रिले सन थिरी कंटेंट रिले सन ठीक है थिरी Content Lesson ठीक चलिए या इसी को एंगलिस में आप एक और नाम से जानते हैं जिसको आप कहते हैं टोटल नंबर टोटल नंबर ठीक चलो दूसरा जो इसके बाद यहां से टॉपिक हमारा रैंकिंग कर निकलता है जिसको हम लोग कहते हैं maximum number and minimum number maximum number and minimum number तो आप इसको कहेंगे हिंदी में अधिक्तम संख्या एं और new term संख्या क्या कहेंगे अधिक्तम संख्या और new term संख्या फिर तीसरा टॉपिक जो यहां से हमारा बनता है वो हमारा बनता है middle term मिडिल टर्म मतलब बीच में बैठे हुए व्यक्तियों की संख्या बीच की संख्या अब बीच की संख्या में बीच में व्यक्ति भी हो सकते हैं और बस्तुवें भी हो सकते हैं तो इसको हम लोग का कहेंगे मिडिल टर्म इसमें दो टाइप होते हैं एक, जब दिसाज समान हो, एक, जब दिसा समान हो, दो टाइप बनते हैं, और दूसरा, जब दिसा असमान हो, जब दिसा असमान हो. ठीक फिर यहां से एक और हमारा टाइप यहां से निकलेगा और यहां से जब हमारा अगला टाइप निकलेगा तो इसको हम लोग क्या कहेंगे बताइए इसको हम लोग कहेंगे रेशियो रिलेशन रेशियो रिलेशन इसको हम लोग कहते हैं इस टाइप को पंग्ती का अनुपातिक संबंद पंग्ती का अनुपातिक संबंद पंग्ती का अनुपातिक संबंद एक और महत्पूर टॉपिक हमारा यहां पर रह गया है है ना जो सबसे महत्पूर है है ना जिसको हम लोगों को यहां पढ़ना है इस टॉपिक के और इस टॉपिक के बाद जैसे यह पहला टॉपिक पढ़ेंगे यह दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे यह चौथा टॉपिक के रूप में पढ़ेंगे इस टॉपिक से चैप्टर को खतम करेंगे और यहां से जो तीसरा ट आपको पढ़ना है बेटा वो पढ़ना है आपका पंती का विकर्ण सम्मंद विकर्ण सम्मंद है ना या जिसको हम लोग कहते हैं डाइगोनल रिलेशन्स या इसको हम लोग कहते हैं इस्थान पृतिस्थापन पंती का इस्थान पृतिस्थापन है ना पंती का इस्थान पृ Position Interchange Position Interchange मतलब अगर हम इस ranking में देखें तो इस ranking को हम लोगों को पाँच भाग में बाटके केबल ranking को पढ़ना है ठीक है? चार भाग में बाटके arrangement को पढ़ना है तो पहले पाँच यह बड़ा topic है ranking arrangement और sequence बड़ा topic है पाँच type हमें ranking के पढ़ने है लगभग 11 टाइप हमें इस chapter में cover करने है तो किसी भी परिच्छा में हम 3-4 पृष्णों को आराम से हल कर सकते हैं और आप बड़े exam देते हैं तो आपकी जो है arrangement से puzzles बहुत जबर जस्ताती हैं तो puzzles को भी पढ़ना है तो यहां से इस topic की सुरुबात हम लोग कर रहे हैं अब देखो पहरे topic से बेटा सुरुबात करते हैं मतलब यहां से हम बाकी चीजों को हम लोग हटा दिया जाए यहां से बाकी चीजों को हटा दिया जाए और यह जो topic आपका लिखा है इस topic से हम लोग इसकी शुरुवात कर ले हैं इसी को हम एक नाम से और जानते हैं क्या देखिए एक नाम इंगलिस में क्या हो गया total number एक क्या हो गया कुल व्यक्ति या वस्तूओं की संख्या एक हो गया three content relation और इसी में एक और relation होता है जिसको हम लोग पहते हैं one ratio two ratio three relation one ratio two ratio three relation ये चारों जो चीजे लिखी हुई है ये चारों चीजे एक ही है है ना एक ही topic का हिस्सा है तो अब हम सुरू करते हैं total number और बिलकुल basic से सुरू करते हैं जैसे चीजे आपको समझ गया है किल संख्या व्यक्ति और वस्तों की कुल संख्या को व्यात करना चलो कुल संख्या total number चलो देखो आराम से समझने की कोशस करते हैं जैसे मैंने यहां पर कहा कि एक दस व्यक्तियों की एक पंक्ति है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो ठेक दस व्यक्तियों की पंक्ति है हम इस व्यक्ति के स्थान पर फोकस कर रहे हैं इस व्यक्ति के स्थान पर हम फोकस कर रहे है जब हम सामने से किसी चीज को देखते हैं तो जो हमारा बाया होता है वो उस content का बाया होता है और जो हमारा दाया होता है उस content का दाया होता है जैसे आप whiteboard को देख रहे हैं आप किसी holding को देख रहे हैं आप किसी news paper को पढ़ रहे हैं आप किसी book को पढ़ रहे हैं आप exam paper को पढ़ रहे हैं जो आपका left है वो उस content का left होता है जो आपका right है उस content का right होता है तो यहाँ पर हम लोग यहाँ पर देखें कि माली जी यह क्या है बताओ तो आप कहेंगे left side से है ना और यहाँ से जब counting होगी तो यह counting बताओ किस तरफ से क्रा कहलाई जाएगी तो आप कहेंगे सर इस तरफ की जो counting होगी वो कहाँ से होगी बताइए right side से होगी चलो अब यहाँ पर देख लिए left side और right side देखिए आप पर समझे चीजों को माल लिजे हमें किसी व्यक्ति के स्थान को गिनना है जैसे मैंने कहा इस व्यक्ति का इस्टाम X है और हम X के स्थान को गिन रहे हैं ठीक है अलफावेटिकल सेक्षन की बहुत सारी चीजें आपको यहाँ पर समझ में आ जाएंगे ध्यान दीजीगा है ना इसलिए इसके बाद अलफावेटिकल सेक्षन को पढ़ाएंगे ठीक अब यहाँ से देखिए left से 7 है अब यहाँ से हमने गिना एक दो तीन तो यहाँ पर right से इसका स्थान क्या हो गया चार राइट से क्या हो गया चार अब हम x के दोनों स्थानों को अगर जोड़ते हैं एक्स के दोनों स्थानों को अगर हम लोग जोन नहीं हैं से बिटा तो एक्स का ये राइट से स्थान किता था चौथा अगर हम एक्स के दोनों स्थानों को यहां पर जोन हैं तो हम क्या कहेंगे एक्स सेविन पिलस एक्स फोर ठीक है तो एक्स के दोनों स्थानों को जो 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 तोटल किता हुगा 11 जो की पॉसिबिल नहीं है यह सही स्टेक्चर नहीं दिखा रहा है क्यों एक्स का स्थान 7 है और एक्स का स्थान 4 इलाबर 11 लेकिन पंती में कुल व्यक्तियों की संख्या कितनी थी 10 ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि इस व्यक्ति के स्थान को दो बार गिना गिया व्यक्ति तो एक है लेकिन एक बार हमने इस व्यक्ति के स्थान को लेट से गिना और एक बार हमने इस व्यक्ति के स्थान को राइट से गिना चुकि एक व्यक्ति के स्थान को जब हमने दो बार गिना गया तो ये सही स्थेक्चर नहीं है इसका सही स्थेक्चर क्या होगा आप कहेंगे सही स्थेक्चर होगा 7 प्लस 4 पहला इस्थान जोड़ा दूसरा इस्थान जोड़ा लेकित दोनों थे एक ही व्यक्ति और एक व्यक्ति को दो बार गिना गया तो minus 1 equal to कित्ता हुगा 10 तो यह क्या हो गया बताओ यह सही structure हो गया तो देखो पहले सिरे से जो इस्थी थी तो हमने इसको क्या लिखा बताओ हमने लिखा position from one end position from one end मतलब पहले सिरे से इस दि थी इसको हमने क्या लिखा इसको हमने लिखा position from other end position from other end मतलब दूसरे सिरे से इस दि थी position from one end and position from other end minus one ये क्यों किया क्योंकि इस पंक्ती का structure सही हो जाए equal to जो ये 10 को हमने क्या कहा total मतलब किसी व्यक्ती की अगर एक पंक्ती में हमें इस्तिति निकाल ली हो तो पहले सिरे से उसकी जो इस्तिति दी गई है उसको जोड ले अगले सिरे से उसकी जो इस्तिति जो दी गई है उसको जोड ले जोकि एक व्यक्ति के स्थान को दोनों बाद गिना गया, इसके एक स्थान को कम करके स्थरूटी को दूर कर दे, तो हम पंग्ति के टोटल स्ट्रेक्चर को निकाल सकते हैं, अब पोजिशन फ्रॉम दा वन एंड को माल लीजिए, हमने माल लिया x1, सांकित रूप है, और इसक लिए एक फॉर्मूला ले सकते हैं, इस फॉर्मूले को हम क्या कह सकते हैं, बताएए, x1 माइनस x2, x1 प्लस x2 माइनस 1, एक्वल तोटल, मतलब, जब दो व्यक्तियों की इस्तिथियां दी गई हो, या एक व्यक्ति की दोनों इस्तिथि दी गई हो, तो हम क्या करेंगे, उ हमारा क्या हो जाएगा तोटल हो जाएगा यह बहुत बेसिक सी बात में आपको समझा रहा हो ताकि आगे दिक्तत ना हो और जो लोग जानते हो वो ठीक है जो लोग नहीं जानते हो वो इसको देख ले क्यों माइनस वन करते हैं क्योंकि फर्स्ट कंटेंट पहला कंटेंट आपका यह हो गया. बैंक पीओ के जब सवाल करेंगे तो यह कंटेंट याद रखना होगा. सेकंड कंटेंट आपका यह हो गया. सेकंड कंटेंट यह हो गया. और थर्ड कंटेंट आपका यह हो गया. थर्ड कंटेंट आपका यह हो गया मतलब तीन कंटेंट है तीन कंटेंट में से कोई भी दोनों कंटेंट है ना तीन कंटेंट में से कोई भी दोनों कंटेंट अगर हमें किलियर हो जाए तो फिर हम इसको क्या कर लेंगे किलियर कर लेंगे एक content, दो content, तीन content किसी सवाल में तीन content मैंसे अगर हमें कोई भी दो content दिये गए हों तो हम तीसरे content पार हमसे लिकाल सकते हैं ये के लिए होगा अब यहां पर समझ लिजी आगे समझ लिजी आप देखें जैसे माल लीजी मैंने कहा किसी पंग्ती का राजिस का राजिस का प्रारंब से इस्थान उन्नीश्वा है अंत से इस्थान क्या होगा यदि कुल 63 व्यक्ती पंग्ती में हो बहुत आसान है आपके लिए कुल 63 व्यक्ती पंग्ती में हो किसी पंग्ती में राजिस का प्रारंब से इस्थान उन्नीश्वा है अंत से इस्थान क्या होगा यदि कुल उस पंग्ती में 63 व्यक्ती व्यक्ती उस पंग्ती में हो तो आराम से आप calculate कर सकते हैं देखें आपको तीन content से मतलब है x1 plus x2 minus 1 equal to total यही है कि नहीं अब देखो दिया क्या क्या गया है राजिस्का प्रादम से स्थान 19 मा मतलब position from the one end दे दी गई है 19 plus अंत से स्थान क्या होगा अब अंत से स्थान मतलब x2 आपको find करना है minus 1 equal to total भी आपको दे दिया गया है कुल कित्ते व्यक्ति पंति में 63 तो आप रेका कुल कित्ते व्यक्ति हैं 63 आराम से आप इसको कर सकते हैं सीधे सीधे calculate कर लिए 19 plus x2 बराबर अब ये minus 1 किधर जाएगा तो 64 हो जाएगा अब ये होगा x2 बराबर तो ये हो जाएगा 64 minus 19 हो जाएगा कि नहीं अब 64 में से जब 19 जाएगा तो 14 में सनोगा कित्ता पच्छा 5 और ये कित्ता हो जाएगा 45 तो आप लोगों का answer क्या हो जाएगा इतने आसान सवाल लेकिन नहीं आते हैं इतने आसान सवाल नहीं आते हैं इतने आसान सवाल नहीं आते हैं ये तो माल लिए ठीक है कि बेसिक किलियर करने के लिए ठीक है लेकिन सवाल इतने अच्छे नहीं आते हैं एतना प्यार से सवाल आपको नहीं देता कि एक पंक्ती में राजिस प्रादम से यहां वेठा है अंद से यहां वेठा है पंक्ती में इत्ते वेक्ती हैं तो कौन सा इस्थान होगा ऐसा देने लगे तो फिर बताई क्या है दिक्कत ही न हो अब जब यह relation आता है जब यह सवाल आता है तो सवाल ऐसा नहीं सवाल कंपेरिजन के साथ आता है और वहाँ पर हमें अपने विवेक्ता इस्तमाल करना होता है कैसे माल लेजिए दो-दो विस्तुओं को कंपेर्द कर दिया हो देखिए एक चीज बस आप याद रखिएगा कि जो X1 प्लस X2 है क्लियर यह क्या है बताओ सबसे जो महत्पूर चीज आपको याद करने की है जो कंप्शूज करेगी जो आपको दिक्कत करेगी X1 प्लस X2 एक ही पंग्ती में प्यार दीजेगा इस लेंग लाइन पर एक ही पंग्ती में एक ही व्यक्तिया वस्तु के अलग-अलग व्यक्तिया वस्तु नहीं है जो एक ही व्यक्तिया वस्तु के इस्थानों का योगफल है मतलब इस्थानों का योगफल है मतलब क्या है समझ लो बेटा की X1 जो है समझ लो X1 जो है और X2 जो है वो एक ही व्यक्ति के दो स्थान है ये अलग-अलग व्यक्ति नहीं है तो सबसे जादा जरूरत आपको इसी को समझने की है कि X1 प्लस X2 ये एक ही व्यक्ति का रिलेशन है और ये तीनों कंटेंट जो है वो एक ही व्यक्ति की और एक ही पंग्ति से रिलेटिद है कि लिए ये चीज थोड़ी से समझने की है कि लिए अब हम ये टोटल कम निकाल सकते हैं जब हमें एक व्यक्ति ये वस्तु के दोनों स्थान पता हो जाए तो हम एक ही पंग्ति की बात कर रहें ये हमें जीवन में कभी भी नहीं बोला है चलिए जैसे माली जे सवाल आपसे पूछा गया एक मिनट रुक जाईएगा के लिए है देखो जो चीज मैं आपको बताना चाहिए रहा था वो चीज समझो जैसे एक सवाल है दो चीज़ें आपको निकालनी है वस्तु की एक सूची में घड़ी आरम से 45 में स्थान पर है और मोबाइल अंत से 70 में स्थान पर है यदि घड़ी अंत से 50 में स्थान पर हो तो दो चीज़ें आपको निकालनी है निकाल भी सकते हैं कोई दिक्कत लिए है देखो अगर हम वाच के लिए यहाँ पर कैलकुलेट करें है तो हमें सबसे पहले यह देखना है कि हमें दोनों स्थान किसके दिए गया है ठीक है बस्तू कि एक सूची में घड़ी आरम से 45 में स्थान पर है और मोबाइल अंत से 70 में स्थान पर यदि घड़ी अंत से 50 में स्थान पर हो मतलब अगर हमें घड़ी के दोनों स्थान दिए गया है तो यहाँ से हम तोटल निकाल सकते हैं तो दूसरा इस्थान बताओ क्या है 50 अगर एक इस्थान 45 है दूसरा इस्थान 50 है माइनस 1 इकल तो हम इस पंक्ती का टोटल निकाल सकते हैं उसी फॉर्मूले से क्या था बताओ X1 प्लस X2 माइनस 1 इकल टोटल इसी के हिसाब से हम लोग कर रहे हैं तोटल लग दीजिए तो 45 प्लस 50 पंचानव माइनस 1 चौरानवा तो हम यह क्लियर हो गया कि इस पंक्ती में कितने हैं चौरानवा लोग है ठीक है अब अगर हम मोबाइल के बारे में यही कैलकुलेसन करें तो मोबाइल की कैलकुलेसन के लिए भी हम क्या करेंगे तो आप कहेंगे मोबाइल की कैलकुलेसन के लिए आप लिखेंगे X1 प्लस X2 माइनस 1 इकल टोटल अब देखो एक ही पंक्ती है तो X1 का स्थान हमें दे दिया गया है क्या मोबाइल के एक हम बात करें तो मोबाइल अंत से कौन से स्थान में 70 में मतलब x1 हमें निकालना है x2 हमें दे दिया गया है मोबाइल का 70 minus 1 equal to total भी हमें clear हो गया है कि total कित्ता है 94 अब हम आराम से हैं total यहां से मिल गया अब हम आराम से निकाल सकते हैं x1 बराबर अब देखो यह इधर जाएगा x1 plus 70 बराबर 95 तो x1 बराबर कित्ता होगा तो होगा 95 minus 70 बराबर कित्ता हो गया 25 हो गया तो यह आपका कित्ता हो गया मतलब यह 25 हो गया किता हो गया 25 अगर वैं कहूं कि यह स्थान क्या भी और कुल वस्तूओं की संख्या किती है तो आप क्या कहेंगे 94 दोनों निकाल लिया हाँ तो हमें समझने की कोसिस यहां पर यह करनी है कि एक ही व्यक्ति या वस्तूओं के दोनों स्थान जब हमें मिल या है तो हम टोटल भ रिलेशन था वो रिलेशन था आपका 123 रिलेशन क्या था 123 रिलेशन यहां समझिए जब हम लोगों ने शुरुबात की थी यहां पर है तो हम लोगों ने क्या गया था 123 रिलेशन कब लगता है देखो जब हमें एक एक पंग्ती में घ्यान दीजेगा इस सब बहुत काम आने वाला एक पंग्ती में दो व्यक्ति या वस्तुओं एक पंग्ती में दो व्यक्ति या वस्तुओं के तीन इस्थान दिये गया हो हो तो यहां पर जो relation लगता है उस relation को हम क्या करते हैं one two three relation क्यों one two three कहा यह समझेए one एक पंग्ती है two दो व्यक्ती है आवस्तू है और three तीन इस्थान दिये गए है एक पंग्ती में दो व्यक्ती है वस्तूओं के जब तीन इस्थान दिये गए हो तो हमसे पूशा जाता है नया इस्थान क्या पूशा जाता है नया इस्थान है ना इन सबका मैं आभी यूच करूँगा आगे ध्यार रखेगा तो नया इस्थान जब one to three relation में करते हैं तो हम क्या कहते हैं a1 प्लस a2 बराबर b1 प्लस b2 जहां पर अगर मैं आपसे कहूं कि ये क्या है पहली वस्थू या व्यक्ति और वी क्या है तो हम कहेंगे दूसरी वस्थू या व्यक्ति तो जहर सी बात है A1 क्या हो जाएगा पहली बस्तू का पहला इस्थान और A2 क्या हो जाएगा पहली बस्तू का दूसरा इस्थान B1 क्या हो जाएगा दूसरी बस्तू का पहला इस्थान और B2 क्या हो जाएगा दूसरी बस्तू का दूसरा यहां से भी हम सीधे उत्तर को निकाल सकते हैं, कैसे, जैसे पिछले सवाल में जब हम जाएं, जो मैंने आपके साथ लगाया, वहाँ पर हम लोगों निकाला था, नया इस्थान 25, इसको हम लोगों वहाँ पर करके देखते हैं, यह बात समझ में आ इतनी, अब समझ यह, A1 प् यह कब लगेगा, जब एक पंग्ती में दो व्यक्तिय वस्तुओं की तीन इस्थान हमें दिये गए हो, ठीक है, जैसे, समझ दे की कोशिस करिए, ठीक है, जैसे मालो, हम लोग इस सवाल पर डिसकस कर रहा है, अब देखो, वस्तुओं की एक सोची में, मतलब पंग्ती एक ह वस्तु दो हो गए, कैसे, एक तो घरी है, खेला, और दूसरा क्या है, मोबाइल, तो देखो, पंग्ती एक है, वस्तु कित्ती हो गई, दो, और इस्थान कित्ते दिये गए हैं, तीन, कौन-कौन से, पहला इस्थान, दूसरा इस्थान, और तीसरा इस्थान, तो नया इस् वह लिजी कुछ नहीं करना है माली जी हमने माना ए क्या है घरी है पहली वस्तु क्या है घरी है और बी क्या है मोबाइल है आराम से कंपेर कर दीजिए देखो हम क्या कहेंगे एवन प्लस एटू बरावर बीवन प्लस बीटू नया इस्थान अपने आप निकलाएगा ये क्या है घरी है घरी का पहला इस्थान क्या था पैतालीस घरी का दूसरा इस्थान क्या था बताओ पचास पैतालीस प्लस पचास बरावर बीवन हमें निकालना है बीवन मतलब बाल का दूसरा स्थान क्या था 70, compare कर दीजिए, यह हो जाएगा, 95 बराबर, B1 प्लस 70, अब 70 को इधार ले जाएगे, तो माइनस हो जाएगा, तो B1 बराबर हो जाएगा, 95 में माइनस 70, तो B1 बराबर किता हो जाएगा, बताओ, 25 हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, तो यहां से भी हम इसका स्थान 25 निकाल सकते हैं, है ना, तो हमें ये भी यार रखना है, क्योंकि जब बड़े सवाल आएगे, और 1-2-2-3-3 concept एक साथ मर्ज होंगे, तो हम कुछ concept को इससे निकाल के उसमें मर्ज करेंगे, तब हमें आसानी होगी, क्योंकि ranking का जो सवाल होता है, उसमें 1-2-2-3-3 सवाल के concept एक साथ मर्ज होते हैं, तो अब आप बताईए, क्या ये 1-2-3 relation जो मैंने आपको clear किया था, एक पंक्ती में, दो व्यक्तिय वस्तुओं के, तीन स्थान जब दिये गए हों, और हमें नया स्थान निकालना हो, तो हम नय स्थान को दो तरीके से निकाल सकते, या तो हम कह दें, x1 plus x2 minus 1 equal to total, ये तो ये तरीका है हमारे पास, और या हम सीधे compare करें, तो हम क्या कह सकते हैं, a1 plus a2 बराबर b1 plus b2, कहीं कहीं हमें ये काम आएगा, और कहीं कहीं, अब देखो, अब ये भी सांत हो गया, क्या लिखा है, किसी पंक्ती में, चलो, किसी पंक्ती में, एका, उप उपर से स्थान, देखो, किसी पंक्ती में, a का, उपर से स्थान के त्या है, सातवा है, और b का, उपर से स्थान, पंद्रमा है, कथा नीचे स्थान, किसमा है, तो a का नीचे स्थान क्या होगा, अब देखो, one, two, three relation है, एक पंक्ती, दो व्यक्ति, आवस्तू, और तीन सीधे कह दीजिए एकी ही बात की गई है सीधे कह दीजिए बेटा क्या बताओ A1 प्लस A2 बराबर B1 प्लस B2 बेटा इस से ज़्यादा जूम कर रहे हैं तो आज पता नहीं मूं लोड नहीं ले रहा है तो दिखाई आपको दे रहा होगा हाँ हाँ चले आईए देखो A1 हाँ तो A का उपर से स्थाम कौन सा है सातमा ठीक है A2 नहीं पता तो B का उपर से स्थाम कौन सा है बताओ पंद्रमा ठीक है और नीचे से स्थाम कौन सा है 21 हम आराम से निकाल सकते हैं 7 प्लस A2 बराबर 36 तो बताओ A2 बराबर क्या हो जाएगा 39 हमें X1 प्लस X2 लगाने की जरूरत नहीं है, सीधे हमारा answer 29 हो जाए, आप देखो, ये बात होगी, आप देखो PCS में बेटा एक question पूछा गया, अब ये आपके बिवेक पर है, है ना, same pattern पर PCS ने भी एक question पूछा, मैं कुछ बेसिक साज आपके के लिए, 28 हमारा सवाल का उत्तर कर दो जारा सा, अगर विवेक होगा तो तुरंद कर लोगा, बताओ, क्या होगा 28 में का उत्तर जल्ली बादा, क्या लिखा है, एक कच्छा में जितने बच्चों ने बार्सिक परिक्छा उत्तीर की, एवं नीचे से 28 है, यदि 16 बच्चे परिक्छा में फैलो गए हो, तो कुल कितने बच्चे परिक्छा में बैठे, ठीक है, ड्यालो, एक कच्छा में जितने बच्चों ने बार्सिक परिक्छा उत्तीर की, ठीक, वो ये total किल लोगों का आएगा जिन्होंने परिक्षा उत्तीर की क्योंकि उत्तीर होने वालों की संख्या के किरम में दोनों दे दिये गए है ना तो बताओ कितने बच्चों ने की उनमे से गाम का उपर से स्थान चौदमा है तो इसमें चौदा आओ तो 41 ने उत्तीर की ओर 16 फैल हो गए तो फैल तो ये तभी होए होंगे जब परिक्षा में वैख्यों तो टोटल कितने थे 57 ये PCS ने मेंस में अपने कुष्चन पूछा था यहां पर कितना होगया 57 total कितना होगया 57 बी ओप्षन सही हो लै तो अब मुझे एक बात बताइजे आप लोग इसका मतलब यह है कि हम लोगो यह भी क्िलियर हो ग见 ए ए वन-टू-टू-थ्रイ रिलेशन और हम लोगो यह भी क्लियर हो टॉपिक को शुरू कर सकते हैं वास्ता रेंकिंग के टॉपिक को वास्तिक रेंकिंग के टॉपिक को हम लोग प्रारम कर सकते हैं हम लोग इस इस्तिती में टॉपिक है वो बहुत महत्पूर टॉपिक है जिसको हम लोग कहते हैं मैग्जीमम नंबर मैग्जीमम नंबर and minimum number क्या कहते हैं बेटा maximum number and minimum number अब इसका चार्ट पहले अच्छे से देखिएगा maximum number and minimum number इसको हम लोग कहते हैं क्यों कहते हैं समभाई लिजिया देखो दो तरीके से सवाल बेटा हम लोगों से पूछे जाते हैं एक हम लोगों से जब सवाल पूछा जाता है तो लिखा होता है अब हम reasoning के दूसरे topic में है जिसका नाम है हम लोग कहते है अधिक्तम संख्या या जाहर ये इसको हम लोग एक नाम से order आनते हैं जिसको हम लोग कहते है ज्यादा से ज्यादा ज्यादा से ज्यादा संख्या यह हम लोग इसको कहते हैं कुल संख्या और एक नयाद बर्ड संख्या संख्या यह चार सब्द बेटा कहीं लिखे हों तो इन चारों सब्दों का मतलब यह होता है कि आप से क्या पूछा गया है बताईए इंगलिस में मैंग जीमम नंबर पूछा गया है क्या पूछा गया है बताओ मैंग जीमम नंबर पूछा गया है ठीक है मैंग जीमम नंबर पूछा गया है संयोजित संख्या एक नया टर्म था जो इस बार IS की परिच्छा ने अपने पेपर में यूज किया था CSET की पेपर में और उन्होंने इसके लिए एक नया टर्म इजात किया जिसको क्या कहा गया संयोजित संख्या जिसको कहा गया दूसरा जो इसका जो होता है वो क्या होता है इसको हम लोग कहते हैं नियूंतम संख्या नियूंतम संख्या या इसी को हम लोग कहते हैं कम से कम संख्या क्या कहते हैं नियूंतम संख्या कम से कम संख्या या इसी को हम लोग कहते हैं अती व्यापन संख्या अती व्यापन संख्या या इसी को हम कहते हैं सर्ता संख्या सर्ता संख्या ये जो दोनों टर्म थे ये भी आपसे I.S. की परिख्छा में यूच किये है है ना सर्ता संख्या या अतिव्यापन संख्या जब भी पूछा जाता है इसका भी मतलब क्या होता है नियूंतम संख्या होता है सर्ता संख्या या अतिव्यापन संख्या जब भी होता है इसका मतलब नियूंतम संख्या होता है और हम लोग इसको क्या कहते हैं बताव इंगलिस में minimum number क्या कहते है minimum number ठेका परिच्छा की दृष्टी कोर से यदि हम लोग देखें तो परिच्छा की दृष्टी कोर से 2% सवाल आपके यहां से आते हैं क्योंकि इसमें logic नहीं है और 98% सवाल आपके यहां से आते हैं क्योंकि ये जो portion है logic से भरा हुआ है फिर समझे परिच्छा के हिसाब से देखें तो 2% सवाल हमारे यहां से बनते हैं और 98% सवाल हमारे यहां से बनते हैं के लिए परिच्छा के हिसाब से मतलब हमें पढ़ना तो दोनों ही है लेकिन हमारे लिए ये जो पक्ष है बेटा ये पक्ष ज जो है तीन तरह के उसपर depend करती हैं, तीन तरह के months पर depend करती है, या एक को हम कहते हैं sd, है डी का मतलब होता है smaller digit, smaller digit, थ्यार समझिए आम, एक को हम कहते हैं md, md का मतलब होता है middle digit, ये सबसे महत्पूर पक्ष है, समझ लीजे, उसको अगर हम हिंदी में लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, बीच में या मद्ध में बैठे हुए बैठे हुए व्यक्ति या रखी हुई बस्तूओं की संख्या रखी हुई बस्तूओं की संख्या, इसको हम क्या कहते हैं सवाल में, एमडी कहते हैं, मतलब एमडी क्या मान क्या होगा, यदि मिडल टर्म कुछ भी है, बीच में कुछ बस्तूओं रखी हैं, तो हम लोग उसको क्या मूलेंगे, एमडी बोलेंगे हैं और एक आपका होता है बीडी, इसको हम क्या कहते हैं, बीगर डीजिट, क्या कहते हैं, बीगर डीजिट, सबसे पहले जब हम रेंकिंग का कोई भी सवाल maximum number और minimum number का लगाने चलते हैं, तो हमें सबसे पहले जिस पद को उसमें खोजना होता है, वो पद आपका होता है, यहां पर देख लो, आपर इसे structure के साथ हमें क्या करनी है, शुरुबात करनी है, हाँ, हाँ, बिलकुल, कम से कम संख्या, छोटी से छोटी संख्या, बड़ी से बड़ी संख्या, बिलकुल, ये देखे, अब एक एक चीज को लिखना संभाव नहीं है, माल लिजे, अगर simple है, मैं जीमम बात है, अधिक्त भार एक भासा की बात है, इतना अगर आजाएगा, तो आप लोग समझ भी लेंगे, ठीक, चले, अब इसके आगे बढ़ लीजिए, इसके आगे बिटा, जब हम बढ़ते हैं, तो सबसे पहले हम अधिक्तम संख्या से सुरू करते हैं, ठीक है, देखे, अधिक्तम संख्या क क्या लिखा मैंने यहाँ पर, मैंने लिखा, किसी पंटी में प्रारम से, प्रारम से, प्रारम से, दस्वा इस्थान है, प्रारम से दस्वा इस्थान है, किसका, राजी इसका, फिर मैंने लिखा अंत से अंत से ग्यारावां स्थान है दिनेश का और इन दोनों के मद्ध में कि साथ व्यक्ति बैठियें एक पंक्ति का स्टेक्चर तो मैं सिंपल से आपसे यहां पर कहूं कि इस पंक्ति के स्टेक्चर के हिसाब से एगर हमें समझना है और मैं आपसे पूछू कि यहां पर कुल व्यक्तियों की अधिक्तम संख्या क्या होगी है तो सिंपल है अधिक्तम संख्या का मतलब होता है बिटा कि हम ज्यादा से ज्यादा कितने व्यक्ति बिठाल सकें कि इन तीनों ही सर्थों को पूर करने हैं अधिक्तम संख्या का मतलब होता है हमें इन तीनों ही सर्थों को पूर करना है पहला तो हमारा यह है तो अधिक्तम संख्या का मतनब होता है हम जादा से जादा कितने ब्रेक्ति बिठाल ले कि हम इन तीनों ही सर्थों को पूर करना है तो सिंपिल सी बात है प्रारणम से राज़िस्ट का इस्थान कौन सा है, दसमा, तो हम ने लिखा, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ये हम ने दसमा इस्थान मनाया, प्रारणम से, और ये किसका था, राज़िस्ट का, चलिए अंत से दिनेश का इस्थान कौन सा था ग्यारमा, हमने ग्यारमा इस्थान दिनेश का बनाया, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, ये अंत से हमने ग्यारमा इस्थान मनाया, है न, ये किसका था बताओ, दिनेश का, है न, ये हमने अंत से बना फिर लिखा है इन दोनों के मद्ध में किते व्यक्टि वैथे हैं, साथ, हमने एक और कर लिया, एक, दो, तीं, चार, पांच, छे, साथ, ये क्या होगा साथ व्यक्टि, मद्ध, गौर से दिखें, बीचवर्म वैथे वे व्यक्टियों की संख्या को हम क्या कहते हैं, Md, ये ह हो गया हमारा एम गी जिसको हमने अभी आपको क्या बताया था मिडिल डिजित यहीं पहचान लेजिए हमेशा मिडिल डिजित को सबसे पहले मिडल डिजित को सबसे पहले क्या कर देंगे चार्ट लेंगे अब आपके पास दो संख्या होगी एक संख्या यह है और एक संख्या इन दोनों ही संख्या में देख लीजिए कौन सी संख्या सबसे छोटी है कौन सी संख्या सबसे बड़ी है पहचानना बता रहे है मुझे भी क्या कहेंगे SD, smaller digit, क्या कहेंगे, smaller digit, SD, और ये जो संख्या है, ये 11, अब ये बची, इस संख्या को लेने के बाद compare करेंगे, तो इसको हम क्या कहेंगे, BD, bigger digit, अधिक्तम नंबर में मैंने कहा कि इसके सवाल 2% आते हैं, वो इसलिए आते हैं, क्योंकि इसमें कोई logic नहीं है, क्योंकि सिंपल सी बात है, हमें इसमें क्या करना है, तीनों को add कर देना है, जैसे अगर हम कहें, अधिक्तम संख्या कैसे निकलेगी, तो अब आप सीदे सीदे कहिए, SD, plus MD, plus BD, plus BD, plus BD, बरावर maximum number, maximum number, तो हमारा ये निकल आएगा, हम तीनों को जोड़ दें, तो यहां हमने सीदे सीदे कहा, इसके कोरने, बताव क्या था, SD हमारा क्या था, तो आपने कहा 10, MD क्या था, साथ, और BD क्या था, तो आपने कहा 11, अब बताव 11, 7, 18, 10, 28, तो हमारा इसका उत्तर किता हो गया 28, सर्थ के अमसार ये देख लिजे, हमने एक भी व्यक्ति को eliminate नहीं किया अधिक्तम हम कितने व्यक्ति विठालने हैं, कि हमारी ये condition पूरी हो जाए, total apart, हमने तीनों को जोड़ दिया, यहां कोई बायवाही नहीं है, ये सवाल भी नहीं कूशता कमी सन आप से है ना, लेकिर ये सवाल जानना जरूरी है, अब दूसरी बार, दिक्कत आपको कहां से होती था, अब वोसी condition को अगर मैं फिर से ले दो, मैं कहूं कि प्रारम से, जो राजिस का इस्थान है, किसी पंक्ति में प्रारम से, वो राजिस का इस्थान दस्वा है, ध्याल दिखे, राजिस का इस्थान क्या है, दस्वा, ये मैंने लिखा प्रारम से, बने रहिएगा, फिर मैंने लिखा जो वहाँ पर लिखा था अंत से अंत से दिने इसका हिस्तान कौन सा है बताओ 11 हमा हो गया और मध में कित्व एक्टी वेटे साथ दौनों केम врем why कित्व एक्ती वेटे थे साथ अब मैंने कहा कि इस condition में इन तीनों बातों को satisfy करते हुए बताइए कि इस इस्तिती में minimum कम से कम संख्या क्या होगी अब देखो यह logical है minimum number कैसे logical है हम कम से कम कितने व्यक्ति बिठा लें प्रतेक व्यक्ति यहां concentrate करेगा हम कम से कम कितने व्यक्ति बिठा लें कि यह तीनों ही condition satisfy कर जाए कैसे राजिस का प्रागम से स्थान दसमा तो मैंने पहली condition कुलिया एक दो तीन चार पान छे साथ आठ नो दस यह condition satisfy होगी पहली राजिस का प्रागम से स्थान दसमा होगी चलो दूसरी condition मद्ध में कितने व्यक्ति हैं साथ अब overlapping करानी सुरू हुई मद्ध में कितने व्यक्ति हैं साथ गौर से देखो कितने व्यक्ति साथ तो एक दो तीन चार पाच छे और साथ व्यक्ति हमने मद्ध में बठा ले अगर साथ व्यक्ति हमने मद्ध में बठा ले तो किस किस के राजिस की, ये दिनेस माल लिया, आप देखो, पहली कर्णिशन सैटिस्फाई हो गई, क्या, राजिस का स्थान दस्मा था, फर्स्ट कर्णिशन सैटिस्फाई, ये राजिस है, और ये दिनेस है, दोनों के बीच में बैठी होए व्यक्तियों की संख्या, ये किती होगी बता साथ ये दूसरी कंडिशन सैटिस्फाई हो गई तीसरी कंडिशन क्या थी बताओ तीसरी कंडिशन थी कि राजिस का अंत से स्थान कौन सा था ग्यारमा अगर यहां से हम राजिस के दिनिस का अंत से स्थान कौन सा था ग्यारमा यहां से कर हम दिनिस के स्थान को गिने एक दो तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौट, मतलब अगर हम ये दो और यहां पर खीच दें, तो देखो, ना तो पहली कंडिशन पर कोई प्रभाव पड़ेगा, ना तो दूसरी कंडिशन पर कोई प्रभाव पड़ेगा, और तीनों कंडिशन सेटिस्फाई होगी, कैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, ये तीसरी कंडिशन भी सैटिस्फाई हो गई, नियूंतम कंडिशन में जब हमने तीनों कंडिशन को सैटिस्फाई किया, पहली को, दूसरी को, तीसरी को, तो कम से कब हमने कितने व्यक्ति इठा ले, त सकते हैं, सपोच करिए कि कि किसी पंग्ति में माल लीजिए, कि कहा जा कि 200 व्यक्तियों की एक पंग्ति में, हैना, राजिस का प्रानम से स्थान 179 मा है, 32 व्यक्ति दोनों के बेच में बैठे हो, दिनेस का स्थान 78 मा है, तो बताइए, नियूंतम और अधिक्तम संख्या क् आप 200 व्यक्तियों को वहां पर नहीं रख सकते हैं, या 500 व्यक्तियों की पंग्ति में, तो यहां पर हमें को यह एक ऐसा प्वंसप्ट चाहिए, कि जह हमें लाइन ना खीशनी पर है, तो ध्यान से देखिए, अब मिनिमम नमबर निकालने के लिए हम क्या करेंगे, अब व संख्या है, और मैंने कहा था कि सबसे पहले चुनना है इसमें अब अगर हमें चुनना हो, तो बताओ, मद्द में बैठ हुए व्यक्तियों की संख्या कितनी है, साथ, लाइन को भूल जाएए, तो यह अब देखो, यह बड़ी संख्या है, ग्यारा, और यह छोटी संख्या है, दस, यह मान हमें सब बदलते रहें, कभी नीचे वाला बीडी हो सकता है, कभी उपर वाला, तो यह जो दस है, क्या हो गया, सदी, और यह जो ग्यारा है, क्या हो गया, बीडी, अब यहां पर देखो, अगर हमने इसको रख्था, तो एस डी का मान कितना है, बताओ, तो तीन में से दो गया, एक बचा, और एक पिलस ग्यारा, अगर इसको हमने जोड़ दिया, तो कितना हो गया, बारा, तो हमारा minimum नंबर क्या हो गया, बारा, और हमीं यह लाइन खीचने की जरूरत यहां पर नहीं है, मतलब, अगर निउन्तम संख्या हमसे पूछी जाए, तो ह सीधे सीधे हम यहां पर उसको पूट करेंगे, कि निउन्तम संख्या का मतलब क्या होता है, बताओ, अगर निउन्तम संख्या हमसे पूछी जाए, कम से कम संख्या, तो निउन्तम संख्या का सीधे सीधे मतलब होता है, SD-MD-2, और प्लस क्या हो जाएगा, BT हो जाएगा, अ तो नंबर गेम में हमारे पास दो concept निकल के सामने है, ध्याल से बने रहेगा, ठीक, एक concept तो हमारे पास निकल के सामने आया, max number का, और एक concept हमारे साथ सामके निकल के आया, minimum number का, max number का जो concept है बेटा, इस max number के concept को अगर हम लोग देखें, तो यहाँ पर max number का जो concept है, वो क्या होगा, तो आप कहेंगे सीधे-सीधे, sd, plus md, plus bd, और minimum number का जो concept है, इसको हम क्या कहेंगे, बताओ, sd, minus md, minus 2, plus bd, यह clear हुआ, अब मैं आपको एक condition देता हूँ, सिंपल सी, मैं एक पंक्ती का structure आपको दे रहा हूँ, फिर मैं इस प्रिक्रिया को आगे बढ़ाऊँगा, मैं कहूँ कि एक पंक्ती में प्रारम से, प्रारम से, अजय का स्थान, प्रारम से अजय का स्थान, एक सो बहत्तरवा है, अंत से, विन्य का स्थान, अंत से विन्य का स्थान, एक सो ते तीस्वा है, और फिर मैंने कहा, दोनों के मद्ध, मद्ध, 63 व्यक्ती बैठे हैं, 63 व्यक्ती बैठे हैं, और फिर मैंने आप से पूछा, तो बताइए, कुल व्यक्तियों की अधिक्तम और नियूंतम संख्या इस पंक्ती में क्या हो सकती है, आप लोग उत्तर कर दीजें, जल्दी से, अगर ये बात किलियर हो गई, तो सबसे पहले देखें, तो बीच में बैठे हुए व्यक्तियों की संख्या ये है, तो ये तो MD हो गई, बस इतना ही पहचानना है, अब बड़ी संख्या ये है, तो ये BD हो गई, बिगर डिजिट, और छोटी संख्या ये है, तो ये क्या हो गई, SD हो गई, अब आसान हो गया इसमान को अगर यहां रखनेंगे तो 3ों को जोड़ना है तो बताओ किता हो जायगा 3, 3, 6, 2, 3, 3, 6, 2, 8 जोड़ दिया 8 हो गया फिर क्या हो जायगा बताओ 6, 3, 9, 9, 7, 16, 6 हो जायगा अब बताओ 1, 2, 3, 368 तो मेक जीमा मगर तीनों को जोड़ने तो 360 हो जाएगी अब SD-MD-2 SD और MD के अंतर को अगर हम देखें तो 133 में से 63 जब जाएगा तो बताओ कित्ता हो जाएगा SD-MD को अगर हम सीधे सीधे ले ले तो यह कित्ता हो जाएगा बताओ 3 में से 3 गया 0 फिर 13-13 में से 6 गया 7 है ना तो इकत्ता हो गया 70 हो गया है ना 70 में से 2 और खटा दीजिए वो पिलस BD का मानिस में से जोड़ दीजिए 172 है ना तो इकत्ता हो गया 68 और 112 और 68 और 172 को अगर हम लोग जोड़ दें है ना तो कित्ता हो गया 240 चालीस तो minimum number जो होगा वो क्या हो जाएगा 240 हो जाएगा और maximum number जो होगा वो क्या हो जाएगा 300 जब डोनों स्थान एक ही छोड़ से दिये गए हो तो बो अभी आएगा मैंने लिखवाया भी आपको कि कुल संख्या निकालने के लिए जब दिसाएं समान हो और जब दिसाएं असमान हो तो इसके अगले टाइप में वो चीज भी आएगी है ना बिल्कुल मत जल्दवाजी क पढ़ा रहा हूं सिक्वेंस में पढ़िए जब दिसाएं समान होंगी उसका भी बताऊंगा और जब दिसाएं असमान होंगी उसका भी बताऊंगा अभी जो बता रहा हूं पहले इसको अच्छे से समझे क्लियर है बताए यह बात क्लियर हुई अब यहां पर देखे एक द यहां पर एक चीज और समझे लो कि जो maximum number है यह पिरतेक स्तिथी में प्राप्त किया जा सकता है मैंक जीमर नंबर जो मीनिमम नंबर है भेट किया जा वो प्रतेक स्थिव में प्राप्त नहीं किया जा सकता अब इसकी फिर यहां से दो स्थिथिया है प्राप्त नहीं किया जा सकता तो अब यहीं से अपनी बात को आगे बढ़ाते हैं ठीक है इसको उठाते हैं यहां से तो अब हम देखते हैं कि किस स्थिव में प्राप्त किया जा सकता हो किस सित्री में प्राप्त नहीं किया जा सकता ठिक आईए हाँ चलिए देखो अब समझ लो जैसे माले हमने नियूंतम नंबर की बात की तो हमने लिखा SD-MD-2 और प्लस गेदी यह नियूंतम संख्या है नियूंतम संख्या के बार में दो कंडिसन है आपकी यहां पर फिर आपकी अप्ली केबल होती है देखो यदि SD-MD का मान त्यान से देखना यदि SD-MD का मान दो या दो से अधिक है तो तो नियूंतम संख्या को प्राप्ट किया जा सकता है यदि SD-MD का मान ध्यान दीजेगा कि इस किस टर्म को लिया दो या दो से अधिके तो नियूंतम संख्या को प्राप्ट किया जा सकता है लेकिन भीटा ध्यान दीजेगा अगली लाइन माइनस MD का मान यदि SD-MD का मान दो से कम है तो नियूंतम संख्या को प्राप्ट नहीं किया जा सकता है को प्राप्ट नहीं किया जा सकता है अब होता क्या है कि जब सवाल आया तो हम सीधे सवाल पर तूट पड़े जबकि होना क्या चाहिए कि अगर हमने पूरे टॉपिक को अच्छे से समझा है और नियूंतम संख्या पूछी गई है तो सबसे पहले हम SD और MD के मान की तुलना करने पर यदि वो मान दो से अधिक है तो तो हम सवाल को लगाएं और नहीं तो सीधे हम D option टिक करके आगे निकल जाएं कि ज्यात नहीं रोल बेक करते हैं देखो यहाँ पर हमने SD माइनस MD का मान क्यों याद किया देखो यह MD है और यह SD है कंपेर करिए दस में से साथ या कित्ता बचा तीन मतलब यह मान दो या दो से अधिक है तो हमने minimum नंबर को find कर लिया ठीक है रहा लेकर अगर हम कोई सवाल की ऐसी प्रिस् एक पंक्ती में रमेश का प्रारम से स्थान चौवीस हुआ है ठीक है अंत से दिनेश का स्थान अठार हुआ है और इन दोनों के मद्ध में 17 व्यक्ति बैठें तो कुल व्यक्तियों की अधिक्तम और नियूंतम संख्या ग्याद करिए है आराम से समज़िए सबसे पहले तो आप में एलॉट किया कि बेच में में व्यक्ति 17 है तो सत्तरा क्या हो गया, MD अब 2 संख्याइ बचिए यह क्या हो गया, BD, और यह क्या हो SD अगर अधिक्तम संख्या ग्याद करनी है तो तो तीनों को जोड़ दीजिए लेकिन निउन्तम संख्या अगर ग्याद करनी है तो फिर यहाँ पे एक बास समझ लेजिए कि अब 18 और 17 का जो अंतर है वो किता है एक है और यह अंतर अगर एक है तो सीधे D option पर चले जाएए निश्चत और ग्याद नहीं किया जा सकता हाँ हाँ क्लियर है हाँ तो फिर क्या करिए D option पर चले जाओ बताओ क्या करना है D option पर कि D option पर चले जाओ कि निश्चत और ग्याद नहीं किया जा सकता क्लियर है हाँ हाँ समझ में आई बात हाँ बिलकुल आसाम से क्यों कंडिशन सेटिस्फाई ही नहीं होगी क्योंकि जब आप इसको लाइंस में बदलेंगे तो लाइंस में कंडिशन सेटिस्फाई ही नहीं होगी है ना अगर सपोच करिए मैं इस डिजिट को कम कर दूँ जैसे ही बेटा मैं इस डिजिट को यहां पर बदल दूँगा और मैं इस डिजिट को 17 की जगा सपोच करी है ना मैंने इस डिजिट को 17 की जगा 15 ही कर लिया है ना तो इसका मतलब अब यह है कि अब यह मान निकल जाएगा क्योंकि अगर हम यहां पर इसको 15 करके SD और MD का अंतर देखते है 15 और 18 तो यह अंतर किता होगा 3 होगा है ना और अगर यह अंतर 3 होगा तो हम आराम से इसको कल्कुलेट कर सकते हैं हाँ कल्कुलेट कर लिजिएगा कैसे मालो अब हमाने लिए क्लियर होगया तो हम सीधे कहेंगे SD माइनस MD माइनस 2 और प्लस क्या होगया BD अब देखो SD किता है बटा तो आप कहेंगे SD किता है 18 है अब बताव MD किता है तो MD किता है 15 है माइनस 2 और प्लस क्या है BD, BD किता है 24 है आराम से कल्कुलेट कर दीजिए 18 में से 15 गया 3, 3 में से 2 गया एक और एक प्लस 24 किता हो गया 25 तो अब हमारा मान 25 हो जाए हाँ क्लियर है 25 है ना 25 हो जाए अगर देखो हाँ अगर हमें लाइनस से इसको समझना है तो हम एक बार लाइनस से भी सिद्ध करके आपको बता देते हैं क्यों यह होता है उसको भी समझ लीजिए लाइनस से भी समझ लीजिए कैसे तीनों कंडिशन मिनिमम में सेटिसफाई नहीं करेंगे देखो मैं लाइनस खीच के समझ रखाओ जैसे मान लीजिए मैंने कहा कम संख्या ले लेते हैं तो समझ में आए जागा जैसे मैंने कहा राजिस है प्रारम से इसका इस्थान नौमा है फिर मैंने कहा महेश है महेश है अंस से मैंने कहा कि इसका इस्थान जो है छटमा है और मैंने कहा इन दोनों के मंद में पांच ब्यक्ति बैठें पांच ब्यक्ति ठीक अब देखो समस्या कहां पर होती है लाइन से मैं सिद्ध करके आपको दिखाता हूँ एक बार ध्यान से समझज़िए मैं प्रूफ करता हूँ जैसे आपने कहा कि minimum में तीनों condition को satisfy कराना है clear? कैसे? कैसे राजिस्का इस्थान नॉमा है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 नॉमा इस्थान किसका हो गया? राजिस्का, clear है? पहली condition satisfy हो गया नॉमा हो गया क्यों यह होता है यह समझ लीजिए अब दूसरी condition को satisfy कराना है दूसरी condition कहा कि दोनों के बीच में कित्ते व्यक्ती बैठे है 5, अब हम दूसरी condition को satisfy कराने के लिए चले उसी तरफ से तो यह नॉमा इस्थान तो किसका था? बताओ राजिस्का था? हो गया अब एक, दो, तीन, चार और पांच व्यक्ती दोनों के बीच में बैठे है 5 व्यक्ती दोनों के बीच में बैठे है कित्य व्यक्ती बैठे है? 5, यह middle term हो गया पहली condition satisfy, दूसरी अब आप इस जीवण में कभी भी तीसरी condition को इस condition में satisfy नहीं करा सकते क्योंकि कभी भी महेश का इस्थान छटमा नहीं हो सकता क्योंकि अगर दोनों लोग बीच में बैठे है तो यह व्यक्ती महेश होगा यह condition satisfy होगी ही नहीं कैसे गिल लीजी आप कैसे satisfy होगी सिद्ध कर लीजे देखो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ अब महेश का इस्थान अंत से क्या आ रहा है सात्मा जो की गलत है अब देखो अगर आप यहां से एक line कम कर देंगे तो यह condition disturb हो जाएगी अगर आप 20 से काम line कम कर देंगे तो यह condition और यह condition disturb हो जाएगी और अगर आप इसका स्थान सात्मा रखते हैं तो यह condition satisfy नहीं कर सकती ऐसा क्यों हुआ क्योंकि पांच, यह MD था और 6, यह SD था और MD-SD का जो अंतर है वो एक है जैसे ही अंतर दो से कम होगा कि तीनों condition कभी भी satisfy नहीं करेगी क्लियर ही बागए देख लिए फस जाएगा और जैसे ही यहां से आप एक व्यक्ति को eliminate कर देंगे यहां पर आप संख्या को बढ़ा देंगे यह तीनों condition satisfy कर जाएगे में कुई दिक्त नहीं है दिक्त कहाँ पर है maximum अधिकक्त तो simply चलेगा कोई दिक्त नहीं है maximum में ही दिक्कत है हाँ हाँ clear हुई बात अब उनको clear हुई अब देखो इसी के दुसरे प्रक्ष को देख ले suppose कर लिए माल लीजे हमने एक और condition ली बिल्कु किस्टिल के लिए ख लीजे ठीक और हमने थोड़े से डिजिट बदल लिए मैंने कहा राजेस का प्रादम से स्थान नो हो आए देखो कैसे होता है और मैंने कहा दोनों के बीच में चार वेक्ति बेठे है चार वेक्ति बेठे है ठीक है और महेश का स्थान हमने छटमा कर दिया, अंत से महेश का स्थान कौन सा छटमा, यह सेटिस्फाई कर जाएगी, यह बहुत अच्छे सेटिस्फाई कर जाएगी, क्योंकि देखो, यह MD है, और यह क्या है, SD है, और MD और SD के अंतर को जब हमने लिया, तो यह क्या होगी है, दो, तो हम लोगों ने क्या कहा था जब भी अंतर किता दो या दो से अधिक होगा तो ग्याद कर सकते हैं ये condition satisfy कर जाएगी कैसे नौमा इस्तान है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो ये satisfy हो गया कौन सा इस्तान है? नौमा राजिस का अब देखो दोनों की बीच में कितने व्यक्ति बैठे हैं? चार बदल दो एक, दो, तीन, चार व्यक्ति बीच में है उसका मतलब ये महेस हो गया और महेस का इस्तान कौन सा? छटमा अपने आप हो जाएगा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे तीनों कंडिशन सैटिस्फाई है आप मिनिमुम नंबर को गयात कर सकते हैं तो जब परिक्षा में सवाल मिले तो जैसे क्या करते हैं? हम सवाल पर तूट परते हैं हमें सवाल पर तूटना नहीं है हमें पूरी बुद्धी लगानी है हाँ, क्लिए है? हाँ, अब देखो आसानी सी बात है कि हमें देखना है कि S-D और M-D का जो मान है अगर वो 2 या 2 से कम है अब फिर उसी पर लोगते हैं किसली पर, क्या? हाँ, पिरते किस्तिती में गयात किया जा सकता है और देखो यदि S-D माइनस M-D का मान क्या है, बताओ 2 से कम है यहाँ पर क्या लिखा है? 2 या 2 से अधिक है है ना? तो गयात किया जा सकता है यदि 2 या 2 से कम है तो गयात नहीं किया जा सकता अभी किलियर हुआ? हाँ S-D तो R होगा क्यों R होगा, पिटा, S-D? है ना? देखो 6 S-D होगा और 9 बड़ा है तो 9 B-D होगा उपर नीचे से नहीं बेटा लेते हैं जो बड़ा होता है वो B-D होगा तुल्ला करने पर जो छोटा होता है वो S-D होगा सुरवास से भी यही सभ्या रहे है, ना? चलिए आग्या दीजिए Love you all आग्या दीजिए